कॉंग्रेस का जोर अब राजस्थान की अंदरूनी कलह दूर करने पर है। इसी क्रम में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और उनके प्रतिदवंद्वी सचिन पाइलट ने सुमवार को राहुल गांधी की मौजूदगी में पार्टी प्रमुख मलिकार जुन खडगे से मुलाक की करीब चार घंटे चली बैठक के बाद कॉंग्रेस महासचिव केसी वेनुगोपाल ने कहा कि हमने एक जुठ होकर चुनाव लड़ने का फैसला किया है। निश्चत रूप से हम राजस्थान में चुनाव जीतेंगे। कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे और राहुल की लंबी चर्चा के बाद कॉंग्रेस महासचिव केसी वेनुगोपाल ने कहा कि अशोक गहलोत और सचिन पाइलट दोनों ने सर्वसम्मती से इस प्रस्ताव पर सहमती जताई हैं। इस से पहले गहलोत ने खडगे से शाम करीब 6 बजे उनके आवास पर मुलाकात की। जिस के बाद पार्टी के राजस्थान प्रभारी सुखजिंदर रंधावा को बुलाया गया राजे के नेत्रित्व वाली पिछली भाजपा सरकार के दोरान ध्रश्टाचार पर निश्क्रेता के मुद्दे पर गहलोत सरकार पर हमलावर रहे पाइलट दो घंटे बाद खडगे के आवास पर बैठक में शामिल हुए AICC के महासचिव केसी वेनुगोपाल और राजस्थान से पार्टी नेता जितेंदर सिंह भी बैठक में मौजूद थे लंबे अंतराल के बाद यह पहली बार है कि राजस्थान के सीएम और उनके पूर्व डिप्टी पार्टी के शीर्ष नित्रित्व की मौजूदगी में आमने सामने थे खडगे और राहुल गांधी चुनावी राज्यों के नेताओं के साथ इन राज्यों में भाजपा को घेरने के लिए विधान सभा चुनावों के लिए पार्टी की रणनीती तयार करने के लिए बातचीत कर रहे थे कॉंग्रेस के शीर्ष नेताओं ने सुभा मध्यप्रदेश के शीर्ष नेताओं के साथ चर्चा की जिसके बाद गांधी ने कहा कि पार्टी राज्य में 150 सीटें जीतेगी इससे पहले गहलोत ने कहा कि पार्टी आलाकमान मजबूत है और वह कभी भी किसी नेता या कार्य करता को उन्हें मनाने के लिए कोई पद नहीं देगा डौट गौर तलब है कि हाल ही में जन संधर्ष यात्रा निकालने वाले पाइलट ने मई के अंत तक उनकी मांगे नहीं मानने पर आंदोलन शुरू करने की चेताबनी दी थी पाइलट ने हाल में तीन मांगे रखी थी राजस्थान लोग सेवा आयोग, RPSC को भंकरना और इसका पुनरगठन, पेपर लीक से प्रभाविक युवाओं को मुआवजा और पूर्ववर्ती वसुंधरा राजे नीत सरकार के खिलाफ भरष्टाचार की जाच मांग कर रहे थे In this discussion, we have decided to fight elections unitedly, both of us in agreement that Congress Party has to go together and definitely we will win election in Rajasthan. Because Rajasthan is very clear that Rajasthan is going to be a strong state for Congress Party. We are going to win. That was both the leaders, Ashokji and Sachinji, unitedly and unanimously agreed with the proposal of these things. This is what I want to tell you.